Lolark Chhath kab hai 2024 Lolark Kund Banaras. Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन से प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास है। लोलार्क कुंड बनारस में अस्सी गंगा नदी के संगम के पास स्थित एक पवित्र तालाब है। हिंदू धर्म में सूर्यदेव पृथ्वी पर उतरे और पवित्र तालाब में स्नान किया। लोलार्क कुंड 2024 की तिथि 9 सितंबर है। इस दिन हजारों निसंतान दाम्पत्य तालाब में पवित्र स्नान करते हैं, जिसे लोलार्क छठ के नाम से भी जाना जाता है। वाराणसी में लोलार्क कुंड और लोलार्क छठ के बारे में मुख्य जानकारी। तालाब में सबसे महत्वपूर्ण पवित्र स्नान भाद्रपद शुक्ल पक्ष षष्ठी भाद्र माह में चंद्रमा के बढ़ते चरण के दौरान छठे दिन हो को होता है। तालाब में पवित्र स्नान भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की षष्ठी या छठ के शुरू होता है और 16 दिनों तक चलता है। लोकप्रिय मान्यता है कि तालाब में स्नान करने से बांझपन दूर होता है। हर साल हजारों निसंतान दाम्पत्य इस अनुष्ठान में भाग लेते हैं। लोलार्क कुंड का अर्थ है कांपते हुए सूर्य का तालाब। जब बेटे और बेटियां पवित्र स्नान करते हैं तो इसका पुण्य मूर्ति पूर्वजों तक पहुंचता है। इस दौरान यहाँ पवित्र स्नान करने से त्वचा रोगों से भी राहत मिलती है। यहाँ पवित्र स्नान से कुष्ठ रोग की ठीक होने में मदद मिलती है। लोकप्रिय मान्यता है कि एक अघोरी साधु कीनाराम ने यहाँ एक बाझ महिला को संतान का आशीर्वाद दिया था और उस महिला ने अगले तीन वर्षों में तीन स्वस्थ बच्चों को जन्म दिया। लोलार्क कुंड में स्नान करने के बाद कुछ भक्त कीनाराम आश्रम आते हैं और यहाँ कृमि कुंड में पवित्र डुबकी लगाते हैं। एक बार फिर से बता दूं, 9 सितंबर दिन सोमवार 2024 को लोलार्क छठ मनाई जा रही है। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये वीडियो प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.